आज के लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे जो Open Mock Test मैंने आप लोग का लिया था Magnetic Material का, उसके आंसर्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। कई लोग कमेंट कर रहे थे कि ना मार्क्स उन लोग के नहीं पहुँचे हैं, तो कल मॉर्निंग में आपके मार्क्स आपके मेल पे आ जाएंगे। साथ ही साथ जो हम लोग यहाँ आंसर डिस्कस करेंगे, यानी कि जो करेक्ट आंसर थे और आपने क्या रिस्पॉन्स दिया, ये भी आपको कल मिल जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको कल अवेलेबल हो जाएंगी। एक्चुअली थोड़ा सा डिले इसलिए करा गया ताकि आप लेक्चर देख के सीख लें क्या क्या चीज़ें हैं, then उसके बाद कल हम इसको डिस्क्लोज कर देंगे। और कुछ लोग अभी भी पेपर दे रहे हैं क्योंकि मैंने बीच में लिंक खुला रखा था, तो इसीलिए थोड़ा सा डिले कर दिया गया है मार्क्स में, ठीक है। टॉपर की लिस्ट मैंने डाल दी है, तो कल मॉर्निंग तक आपके पास आपका जो भी जिन लोगों ने भी पेपर दिया है उन सबके मार्क्स उनके मेल पे पहुंच जाएंगे। लगभग सौ के करीब बच्चे हैं, एक सौ एक या समथिंग इतने ही हैं, क्योंकि अभी कुछ बच्चों ने और दिया है पेपर, आज भी कुछ बच्चे पेपर दे रहे थे। तो अब तो बहरहाल हमने लिंक क्लोज कर दिया है, लेकिन अब तक जितने रिस्पांस आए हैं उसके बेसिस बता रहा हूँ। तो यहाँ पे उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन जिन्होंने अच्छे मार्क्स लाए हैं। हालांकि ये जो पेपर था ये Magnetic Material पे था। आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप mock test दें कोई भी, तो मैं हमेशा सजेस्ट करता हूँ कंप्लीट सब्जेक्ट का दें। एक बात ध्यान रखो, सब्जेक्ट वाइज कभी भी mock test, मतलब अगर जैसे अब ये तो फ्री ऑफ कॉस्ट था, जब आप परचेज करो कहीं पर भी, हमसे हमारा दे रहे हो या कोई भी आप मेड इजी का दो, किसी भी अच्छी उसका दो, हमेशा कंप्लीट दो, मतलब पूरे सब्जेक्ट का। क्योंकि बात क्या होती है ना, मेन मार्क्स केवल इसके नहीं होते कि तुमने टॉपिक कर दिया, एग्जाम में आपका माइंड शफल होना आपको आना चाहिए, ठीक है। मतलब हम कंट्रोल सिस्टम या मशीन का कोई क्वेश्चन कर रहा हूँ मैं, और वहाँ से एकदम स्विच करके अगला क्वेश्चन पावर सिस्टम का है, तो वो स्विचिंग आनी चाहिए तुम्हें। अगर स्विचिंग नहीं आएगी, पावर सिस्टम से सीधे मशीन, then machine से सीधे नेटवर्क, अगर ये जंप नहीं कर पाओगे तो फिर क्वेश्चंस को लगाना, इतने सारे कॉन्सेप्ट्स की प्रैक्टिस अच्छे से नहीं हो पाएगी। तो mock test का बेसिकली पर्पस ये होता है कि आपके माइंड में स्विचिंग की कैपेबिलिटी आ जाए, जिससे कि तुम Magnetic Material का एक क्वेश्चन, then अगला क्वेश्चन पावर सिस्टम, तो सीधे तुम पावर सिस्टम की अपनी जो मेंटल लाइब्रेरी है उसको खोल सको। तो ये प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है। इसीलिए मैं जब mock test लेता हूँ, जो हमारी वीकली mock test होते हैं, मैं हमेशा खुद सारे क्वेश्चन डिज़ाइन करता हूँ और कोशिश करता हूँ कि मल्टीपल सब्जेक्ट के हों, जिससे कि तुम स्विचिंग सीख सको, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पर, तो ये चीज़ आप ध्यान रखें। चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा, ये जैसा हम, आपने देखा होगा मैं वीडियो बनाता हूँ, हम लोग क्वेश्चन के आंसर डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ राइट साइड में आपको एक दिख रहा होगा जो सर्कल है, वो ये बता रहा है कि कितने परसेंट लोगों ने रॉन्ग करा है। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि क्वेश्चन कितना लोगों ने सही करा है या कितना, मतलब जो अदर देन आपके अलावा जितने भी लोग हैं वो कितना उस क्वेश्चन में कंफर्टेबल थे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन आया था कि भैया डायामैग्नेटिक मटेरियल की ससेप्टिबिलिटी के ऊपर क्वेश्चन आया था। ससेप्टिबिलिटी मैंने बता रखा है। ससेप्टिबिलिटी दो चीज़ें बताती है। ससेप्टिबिलिटी के साथ एक होता है मैग्नीट्यूड, जो ये बताता है कि कितना तुम स्ट्रॉन्ग मैग्नेट है, मतलब कितना स्ट्रॉन्ग उसका करेक्टर है। और दूसरा ये बताता है पोलैरिटी की, मतलब उसका जो भी करेक्टर है, जो भी उसका मैग्नेटिक के प्रति रिपल्शन या अट्रैक्शन है, वो पोलैरिटी कैसी है, मतलब अट्रैक्ट करेगा कि रिपेल करेगा, समझ में आ रहा है। कितनी तेजी से अट्रैक्ट रिपेल करेगा वो मैग्नीट्यूड बताएगा, कितना किस डायरेक्शन में मतलब अट्रैक्ट करेगा कि रिपेल करेगा, ये पोलैरिटी बताती है ससेप्टिबिलिटी की, ठीक है। समझ में आ गई बात ये।
तो डायामैग्नेटिक क्या होता है कि डायामैग्नेटिक में दोनों ही चीज़ें बेकार होती हैं, मतलब पोलैरिटी निगेटिव होती है, ठीक है, मतलब अगर डायामैग्नेटिक को रखोगे तो वो रिपेल करती है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, ठीक है, और जो मैग्नीट्यूड होता है वो बहुत ही लो होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम करेक्ट ऑप्शन की बात करें तो C one is the correct option, low and negative. तो लगभग लोगों ने 75% से ऊपर लोगों ने इसका आंसर सही दिया है, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन था। ज़्यादातर क्वेश्चन, लगभग 80% क्वेश्चन इस पेपर के मैंने खुद डिज़ाइन करे थे, ठीक है, ताकि मैं थोड़ा सा ना आप लोगों को देख सकूं कि कितने लेवल की आपकी नॉलेज है, ठीक है। तो मज़ा आया होगा I hope आपको पेपर देने में। अगर आपको पेपर में देने में आपका दिमाग थोड़ा सा चला तो कमेंट सेक्शन में बताना कि हाँ सर मज़ा आया। तो इस टाइप के बीच बीच में हम लोग लेते रहेंगे पेपर। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भैया ये बता दीजिए जो फेरी मैग्नेटिक है, इंपॉर्टेंट वर्ड है फेरी मैग्नेटिक, ठीक है, उसके अंदर जो डोमेन के डायपोल्स होंगे वो कैसे होंगे। तो आपको पता है कि जब भी हम बात करते हैं डोमेन की तो डोमेन के अंदर तीन मटेरियल आ जाते हैं, एक तो हो गया फेरो, एक हो गया एंटी फेरो और एक हो गया फेरी, ठीक है। फेरो के अंदर डोमेन जो होगी सबके सब सेम मैग्नीट्यूड, यानी कि जो डायपोल्स का मैग्नीट्यूड है वो सेम होगा, सेम मैग्नीट्यूड के होंगे तो सेम मैग्नीट्यूड और सेम डायरेक्शन, ठीक है, यानी कि पैरेलल होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एंटी फेरो की बात करते हैं तो इसकी डोमेन के अंदर अगर झांक के देखोगे तो same magnitude but anti parallel होंगे, समझ में आ रही बात ही है। तो मैग्नीट्यूड जो होगा वो सेम होगा, लेकिन जो एंटी पैरेलल होंगे, एंटी पैरेलल, समझ में आ रहा है, I hope समझ में आ रहा होगा। Then आते हैं फेरी मैग्नेटिक। फेरी मैग्नेटिक की अगर हम बात करते हैं तो इनकी अगर डोमेन को देखोगे तो अनइक्वल मैग्नीट्यूड, मतलब अगर एक तरफ के बड़े तो दूसरी तरफ के छोटे, एंड एंटी पैरेलल, तो unequal magnitude and anti parallel, समझ में आ रही बात है, क्लियर होगा यहाँ पर। तो भाई साहब अगर हम फेरी मैग्नेटिक की बात कर लेते हैं, फेरी मैग्नेटिक क्या होता है कि फेरो और एंटी फेरो के बीच में कहीं लाई करता है, तो उसके अंदर क्या होगा, एंटी पैरेलल होंगे, ठीक है, और अनइक्वल मैग्नीट्यूड के होंगे। तो C one is the correct option. आयु समझ में आ गया होगा। मैक्सिमम लोगों ने, यानी कि 75% अप्रॉक्स लोगों ने इसको गलत करा है, समझ में आ रही है। तो मैक्सिमम लोगों का आंसर इसमें गलत गया है। तो आप लोग को ये बात समझ में चलनी होगी। बहुत सारे लोगों ने फेरी मैग्नेटिक के अंदर क्या करा था, anti parallel with equal magnitude लगा दिया, ठीक है, और कई लोगों ने पैरेलल विद इक्वल मैग्नीट्यूड ये आपने लगाया, इसका मतलब तुम्हें फेरो और फेरी के बीच में अंतर नहीं पता है। आयु समझ में आ रही होगी, तो ये बात आप ध्यान रखें। अच्छा क्वेश्चन था ये, यहाँ पर मैक्सिमम लोगों को मैंने आउट करा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। <clears throat> यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया कि भैया अगर बी तेजी से राइज हो रहा है एच से, तो ऐसा Magnetic Material कैसा होगा, ठीक है। क्या मतलब हुआ, बी एच कर्व का क्वेश्चन था, सिंपल है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, करा भी सही से है। मैक्सिमम लोगों ने इसको सही करा है, 95% लोगों ने इसका आंसर सही दिया। तो अब देखो क्वेश्चन क्या है, बी और एच है। अब क्या हो रहा है यहाँ पर, अगर हम कह रहे हैं कि एच जितनी तेजी से राइज हुआ है, ठीक है, बी मोर रैपिडली राइज हो रहा है then H से, मतलब बी जो है वो ज़्यादा तेजी से बढ़ रहा है then H से। एच अगर एक यूनिट बढ़ेगा तो बी चार यूनिट बढ़ रहा है। तो ऐसा Magnetic Material जो होता है उसके बारे में आपको कमेंट करना था। तो ऑब्वियस सी बात है, this is what we call the slope, और पीएच कर्व में जो स्लोप होता है वो होता है आपका परमिएबिलिटी। तो इसका मतलब क्या हुआ, स्लोप हाई है, मतलब परमेबिलिटी हाई है। तो A one is the correct option, A one is the correct option, high permeability को ये रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन था, if a north pole start moving toward a diamagnetic material then pole induce at its face. देखो इसमें बहुत सारे लोगों ने आंसर गलत करा है, ठीक है, जबकि बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था। कॉन्सेप्ट क्या है, यहाँ पे दो चीज़ें चेक हो रही हैं। एक तो सबसे पहले आप समझ लो डायामैग्नेटिक मटेरियल मैंने लिया है, अब क्या हो रहा है, नॉर्थ पोल जो है वो इसकी तरफ बढ़ रहा है, ठीक है। नॉर्थ पोल अगर इसकी तरफ बढ़ेगा, start moving towards a diamagnetic material, तो भाई देखो डायामैग्नेटिक मटेरियल क्या होता है, ससेप्टेबिलिटी निगेटिव होती है। निगेटिव ससेप्टेबिलिटी का मतलब जस्ट अपोजिट फेज यहाँ पर पोल इंड्यूस होगा। तो डायामैग्नेटिक तरह अगर नॉर्थ पोल लाओगे तो यहाँ पर नॉर्थ पोल इंड्यूस होगा, मतलब नॉर्थ पोल फॉर्म होगा और यहाँ साउथ होगा, तभी तो ये रिपेल कर पाएगा। डायामैग्नेटिक का मतलब क्या हुआ कि जो भी मैग्नेटिक फ्लक्स लाओगे उसको अपोज करेगा। समझ में आ रही बात ये? यहीं पर अगर इसे तुम फेरो ले लेते तो यहाँ पर क्या होता है, सपोर्टिव पोलैरिटी, यानी कि अगर इसके पास नॉर्थ रखोगे तो यहाँ साउथ बन जाता है, यहाँ नॉर्थ बन जाता है। समझ में आ रहा है, मतलब सपोर्टिव पोलैरिटी। यहाँ पर क्या है, अपोजिट पोलैरिटी। तो सिंपल सा क्वेश्चन था यहाँ पर, पता नहीं क्यों बहुत सारे लोगों ने इसको गलत करा है। तो कौन सा पोल इंड्यूस होगा, नॉर्थ के सामने नॉर्थ पोल बनेगा, तभी तो हम अपोज कर पाएंगे। तो B one is the correct option, ठीक है। नेक्स्ट देखो एक अच्छा क्वेश्चन था यहाँ पर कि इफ बोथ नॉर्थ पोल और फेरोमैग्नेटिक मटेरियल दोनों चल रहे हैं साउथ की तरफ विद 20 मीटर पर सेकंड, तो पोल जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के फेस पर फॉर्म होगा, ठीक है, फेसिंग दी नॉर्थ पोल, वो कौन सा पोल बनेगा। क्वेश्चन का क्या मतलब हुआ कि भैया एक मैग्नेट है नॉर्थ एंड साउथ और एक है हमारे पास ferromagnetic material, this is a ferromagnetic material. दोनों ही क्या कर रहे हैं, दोनों ही एक पर्टिकुलर साउथ दे रखा है, तो चलो मान लेते हैं दोनों ही साउथ की तरफ जा रहे हैं, ठीक, दोनों साउथ की तरफ जा रहे हैं। अब क्या हो रहा है यहाँ पर, कौन सा, दोनों 20 मीटर पर सेकंड की स्पीड से जा रहे हैं, क्लियर हो गया, यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या हो रहा है यहाँ पर, ये कह रहे हैं कि ऐसे केस में यहाँ पर कौन सा पोल ये जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है फेसिंग नॉर्थ पोल, यानी कि इस फेस के ऊपर, फेसिंग नॉर्थ पोल मतलब इस पार्ट पे कौन सा पोल बनेगा। देखो अगर ये क्वेश्चन होता इंडक्शन का, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट समझ लो, मतलब अगर फेरोमैग्नेटिक की जगह एक मेटेलिक रिंग होती, मेटेलिक रिंग, और तब ये क्वेश्चन आता, तो अगर नॉर्थ पोल भी नीचे की तरफ जा रहा है 20 मीटर पर सेकंड से और ये भी 20 मीटर पर सेकंड से नीचे जा रही है, तो रिलेटिव स्पीड हो गई जीरो, ठीक है, तो रिलेटिव स्पीड जीरो हो गई, तो यहाँ पर कोई पोल का फॉर्मेशन नहीं होता। समझ में आ रही है, ईएमएफ इंड्यूस नहीं होता, फ्लक्स नहीं आता, ना करंट आता, ना पोल बनता। लेकिन यहाँ पर क्या बात हो रही है, यहाँ पर आपकी बात हो रही है फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की, समझ में आ रहा है। तो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में आपका इंडक्शन से कोई लेना देना नहीं है, मतलब रिलेटिव मोशन का कोई खेल नहीं है, रिलेटिव मोशन का।
ये होता अगर इंडक्शन हो रहा होता, समझ में आ रही? तो जब इंडक्शन की बात होती है तब रिलेटिव मोशन पिक्चर में आता है, ठीक है। लेकिन जब हम बात करते हैं सिंपली फेरोमैग्नेटिक मटेरियल की बात कर रहे हैं, तो सिंपली अगर नॉर्थ पोल इसके सामने रखोगे तो जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होगा उसके अंदर यहाँ पर नॉर्थ के सपोर्टिव पोलैरिटी मतलब साउथ बन जाएगा और यहाँ पे नॉर्थ आ जाएगा। समझ में आ रही बात ये? तो अगर जैसे अगर हम मेज पे कहीं हमने फेरोमैग्नेट मटेरियल रखा हुआ और वहाँ पास में अगर नॉर्थ पोल रख दोगे तो इसके अंदर ऑटोमेटिकली यहाँ पे साउथ बन जाएगा ना। इससे कोई मतलब नहीं है कि दोनों रेस्ट की पोजीशन में, इससे कोई मतलब नहीं होता ना। तो बस यही था। तो यहाँ पे जो लोग कंफ्यूज हो गए होंगे, हम पोल इंड्यूस्ड की बात नहीं हो रही, इंडक्शन जब भी होगा इंडक्शन, तो इंडक्शन के अंदर रिलेटिव मोशन की जरूरत होती है क्योंकि D phi by D T. लेकिन जब हम बात करते हैं मैग्नेटिक मटेरियल की तो वहाँ इंडक्शन का कोई लेना देना नहीं है। तो यहाँ सिंपली क्या होगा, A one is the correct option, south pole बनेगा, ठीक है। तो लगभग इसको 55-60% लोगों ने इसको सही आंसर दिया था, काफ़ी लोगों का ये क्वेश्चन गलत हुआ था, ठीक है। बहुत सारे लोगों ने इसमें नो पोल लगाया था, जैसा कि मैंने प्लान बनाया था, बहुत सारे लोग इसमें ट्रैप हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि भैया अगर हम लोग if we replace ferromagnetic core with air core तो हिस्टेरिसिस लॉस का क्या होगा, ठीक है। इसको बहुत सारे लोगों ने सही करा है, बहुत सिंपल सा था। तो जब भी हम बात करते हैं, अगर हम हिस्टेरिसिस लॉस की बात करते हैं तो हिस्टेरिसिस लॉस जो होते हैं बेसिकली ये सॉलिड में होते हैं, यानी कि फेरोमैग्नेटिक की बात कर लो, इसके अंदर हिस्टेरिसिस लॉसेस आपके रहेंगे। लेकिन जब हम बात करते हैं एयर कोर की, तो एयर कोर क्या है, एयर कोर के अंदर पार्टिकल जो होते हैं फ्री होते हैं, तो उनको अलाइन और रीअलाइन करवाना, मतलब इधर then इधर, पोलैरिटी उनकी शिफ्ट करना, डायपोल मूवमेंट की जो डायरेक्शन है उसको शिफ्ट करने में कोई खास एनर्जी कंज्यूम नहीं होती। तो हिस्टेरिसिस लॉसेस क्या होते हैं, बिल्कुल डिक्रीज हो जाते हैं काफ़ी हद तक, ठीक है। I hope समझ में आ रहा होगा। तो यानी कि अगर मैं जैसे एयर कोर का अगर ट्रांसफार्मर बनाऊं या एयर कोर का बी एच कर्व बनाऊं तो लगभग लगभग बिल्कुल इस तरीके से जाएगा। समझ में आ रही बात ये, यानी कि एयर कोर के अंदर हिस्टेरिसिस लॉस बिल्कुल मिनिमाइज हो जाते हैं। तो B one is the correct option, ठीक है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। काफ़ी सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो रहे होंगे। इस टाइप क्वेश्चन काफ़ी पेपर में आप भी जाते हैं, तो थोड़ा सा इसको कवर कर लेना, ठीक है। तो ध्यान रखना ये चीज़ कि यहाँ पर तो पूछा गया था डिक्रीज हो रहा है, लेकिन जनरली अगर आपसे पूछा जाएगा तो भाई एयर कोर की अगर हम लोग बात करेंगे तो एयर कोर में याद रखना ना तो सेचुरेशन होता है, ना तो सेचुरेशन होता है because infinite number of dipoles हमें मिल जाएंगे। और वैसे भी air is a paramagnetic material. Air के ऊपर दो तीन क्वेश्चन आते हैं। एयर क्या है, पैरामैग्नेटिक है, सेचुरेशन नहीं होता, और हिस्टेरिसिस लॉस जो होते हैं वो भी जीरो होते हैं। तो फेरोमैग्नेटिक में होंगे, इसमें जीरो हो गए, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, हिस्टेरिसिस लॉस क्या हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं। समझ में आ रहा है? तो B one is the correct option. काफी हद तक लोगों ने इसको सही करा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं भैया, नेबरिंग इंटरेक्शन कहाँ होगा और कहाँ नहीं होगा, ठीक है। ये बात क्वेश्चन पूछा गया था। देखो ध्यान रखो, जब भी हम किसी डोमेन की बात करेंगे, डोमेन फॉर्म ही हो इसी वजह से हो रही, because जो नेबरिंग जो डायपोल्स हैं उनके बीच में इंटरेक्शन है, नेबरिंग अट्रैक्शन या इंटरेक्शन जो भी आप बोल रहे हो, तभी डोमेन फॉर्म होगी। समझ में आ रही? मतलब वहां पे जो डोमेन्स हैं, जो डोमेन के अंदर जो डायपोल्स हैं वो एक सा मत रखते हैं, ठीक। तो ये जब भी हम डोमेन की बात करेंगे, डोमेन की, जब भी डोमेन आएगा तो वहां पर नेबरिंग इंटरेक्शन आएगा। तो डोमेन हमारा फेरोमैग्नेटिक में भी एग्जिस्ट करता है, एंटी फेरो में भी एग्जिस्ट करता है एंड फेरी में भी एग्जिस्ट करते हैं। सब में डोमेन एग्जिस्ट करते हैं, आपको पता होगा। तो डोमेन किस में एग्जिस्ट नहीं करता, तो पैरा में एग्जिस्ट नहीं करता डोमेन, पैरा में, डाया में एग्जिस्ट नहीं करता। तो नेबरिंग इंटरेक्शन अब्सेंट किसमें होगा? इन तीनों में अब्सेंट नहीं होगा, बल्कि none is the D one is the correct option. समझ में आ रहा है? बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर एंटी फेरो लगाया था या फेरी लगाया था, ठीक है, ये दोनों ही आंसर नहीं होंगे। नेबरिंग यानी कि जब भी हम डोमेन किसमें फॉर्म होगा, तीनों में डोमेन एग्जिस्ट करता है और डोमेन का मतलब नेबरिंग इंटरेक्शन मौजूद है, ठीक है, क्लियर हो गया होगा यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, हम ये कह रहे हैं कि below Curie temperature ferromagnetic behave as, ठीक है, क्यूरी टेम्परेचर से नीचे फेरोमैग्नेटिक जो होते हैं वो कैसे बिहेव करते हैं। अच्छा क्वेश्चन था ये, टेस्ट सेम मैंने अपने क्लास में भी लिया था क्योंकि यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ, वहाँ पर मैंने इसका टेस्ट लिया था, तो बहुत सारे बच्चों के मार्क्स इसमें कटे थे, बहुत सारे लोगों ने गलत करा था। बहुत ही सिंपल ट्रिक थी। देखो हम सबको पता है कि क्यूरी टेम्परेचर क्या कॉन्सेप्ट होता है कि अगर हम लोग फेरो को, फेरो का टेम्परेचर अगर हम लोग इस क्रिटिकल टेम्परेचर जैसे क्यूरी टेम्परेचर है उससे बढ़ा दें, ठीक है, इंक्रीज कर दें, यानी कि टी की वैल्यू ग्रेटर देन टीसी हो जाएगी, तो फेरो जो होंगे वो कन्वर्ट हो जाएंगे पैरा में, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पर। अब यहाँ पर पूछा गया अगर इसका कर्व की बात करें तो अगर पैरा का कर्व ये आता है इस तरीके से ससेप्टिबिलिटी और टेम्परेचर का, तो फेरो की बात करें, फेरो पहले ऐसे जाएंगे, then यहाँ पर जाके ये टीसी को पार करेंगे, critical temperature, Curie temperature, and then इसके बाद ये पैरा में कन्वर्ट हो जाएंगे, पैरा के कर्व को पैरेलली फॉलो करेंगे। अब क्वेश्चन क्या पूछा गया है, बिलो क्यूरी टेम्परेचर की भैया क्यूरी टेम्परेचर से पीछे, अब क्यूरी टेम्परेचर से पीछे जो फेरोमैग्नेटिक होंगे वो कैसे बिहेव करेंगे भाई, फेरो ही तो बिहेव करेंगे, यानी कि भाई T greater than TC अगर होगा तब फेरो पैरा में कन्वर्ट होंगे। यहाँ पे पूछा गया है आपसे कि बिलो क्यूरी टेम्परेचर मतलब क्यूरी टेम्परेचर से पहले, नीचे, पीछे, तो भाई वो फेरो के फेरो में ही रह जाएंगे। समझ में आ रही बात ये? बहुत सारे लोगों ने इसको गलत करा, क्लास में बहुत लोगों ने गलत करा था। सिंपल क्वेश्चन था, आपको बस इतना ध्यान रखना था, क्योंकि मैं जानता हूँ सब लोग ये सोच के बैठे थे कि फेरो, क्यूरी टेम्परेचर और पैरा, तीन चीजें पता थी हमें कि फेरो का अगर टेम्परेचर बढ़ा दोगे टीसी से तो it will turns into para, और यहाँ पर मैंने इसीलिए बिलो लिखा हुआ है, ये शब्द आपने इग्नोर कर दिया जिन लोगों ने भी इसका आंसर लगाया है, तो बहुत सारे लोगों का ये क्वेश्चन गलत हुआ है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है, बी वन, क्योंकि भाई बिलो क्यूरी की बात हो रही, अब अब क्यूरी लिखा होता तो फेरो जो होते हैं वो पैरा में कन्वर्ट हो जाते। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि compare to the hard magnetic material soft magnetic material has. अब इसके लिए बी एच कर्व बना लेते हैं। ये हो गए हार्ड Magnetic Material आपके, जिनका बी एच कर्व बहुत लंबा चौड़ा होता है because of high retentivity, high retentivity. ये हो गए आपके सॉफ्ट Magnetic Material, क्यों? इनका जो बी एच कर्व बहुत छोटा होता है, हिस्टेरिसिस कर्व बहुत छोटा होता है, बी एच कर्व नहीं हिस्टेरिसिस कर्व, और because of low retentivity, ठीक है। तो compare to hard magnetic material, देखो अब इसमें ट्रिक क्या है, कंपेयर करने को कह रहा है हार्ड मैग्नेटिक से, लेकिन पूछ किसके बारे में रहा है, सॉफ्ट के बारे में रहा है। समझ में आ रही बात ये? अब बहुत सारे बच्चों ने इसका आंसर हार्ड के हिसाब से लगा दिया होगा, भाई क्वेश्चन समझो, इसमें कंपेयर करना है हार्ड से, लेकिन क्वेश्चन पूछा जा रहा है सॉफ्ट का, तो थोड़ा ध्यान से काम करना। तो सॉफ्ट Magnetic Material के अंदर क्या होती है, रिटेंटिविटी लो होती है। समझ में आ रही बात ये, लो रिटेंटिविटी होती है यहाँ पर, यानी कि ये देखो रिटेंटिविटी लो है, रिटेंटिविटी हाई है, ठीक है, क्लियर होगा यहाँ पर। तो B one is the correct option.
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि compare to the soft magnetic material. अब देखो इस बार कंपेयर सॉफ्ट को करा जा रहा है और पूछा जा रहा है हार्ड के बारे में, तो हार्ड के बारे में आपको आंसर देना है। Hard magnetic material has high hysteresis, low hysteresis, same, तो ऑब्वियसली बात है hard magnetic material high hysteresis, तो A one is the correct option. Next पूछा गया है कि यहाँ पर हिस्टेरिसिस कर्व क्या सिग्निफाई करता है, तो हिस्टेरिसिस कर्व को अगर ध्यान से देखोगे तो सिंपल है, ये क्वेश्चन मैंने शायद अभी पेपर में भी करवाया था, इसलिए काफ़ी लोगों ने इसका आंसर सही दिया है। हिस्टेरिसिस कर्व सिंपली क्या बताता है कि भाई एच है ये बी है, तो जैसे जैसे हम एच को बढ़ा रहे हैं बी भी बढ़ रहा है, ठीक है, लेकिन क्या हो रहा है यहाँ पे, अब यहाँ पे एच को बढ़ा रहे हो तो बी नहीं बढ़ेगा, then वापस से जब एच को जीरो करोगे तो बी यहीं पे अटक के रह गया, मतलब क्या हो रहा है देयर इज ए डिले. तो एच को जो हम चेंज कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग बी चेंज हो रहा है, बट विद डिले, थोड़ा सा डिले के साथ। जितना ज़्यादा डिले होगा उतना ज़्यादा मोटा बी एच कर्व होगा। बहुत इंटरेस्टिंग, ठीक है, जितना ज़्यादा डिले होगा बी को एच को फॉलो करने में उतना ज़्यादा मोटा बी एच कर्व हमें देखने को मिलेगा, उतनी ज़्यादा हिस्टेरिसिस। तो hysteresis basically the delay angle, तो किसके बीच में है, बी लैक्स एच। ये वाला ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि H independent quantity and B depend on the H, तो इसीलिए बी लैक्स एच। समझ में आ रहा है, तो A one is the correct option. समझ में आ रहा है, मार्क कर लेना इसको, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, अच्छा भी है। नेक्स्ट पूछा गया है कि थिन बी एच कर्व क्या सिग्निफाई करता है, ठीक है, थिन बी एच कर्व मतलब बी एच कर्व पतला वाला, बिल्कुल पतला, ठीक है, तार बिजली से पतले वाला, जो गाना है ना तार बिजली से पतले हमारे पिया, वही वाला है, बिल्कुल पतला पतला वाला जो बी एच कर्व है वो क्या बता रहा है, वो सिंपली बता रहा है कि रिटेंटिविटी बहुत कम है और ये जो होती है सॉफ्ट Magnetic Material के अंदर होती है। समझ में आ रही बात ये? तो एक तो ये चीज़ें बता रहा है। अच्छा, रिटेंटिविटी कर्व में या सॉफ्ट वाले में, इसका मतलब क्या हुआ कि जो लैग है, जो बी है, हिस्टेरिसिस क्या बताता है, हिस्टेरिसिस बताता है लैग को। अगर हिस्टेरिसिस कम है, हिस्टेरिसिस जो लूप है बहुत छोटा है, इसका मतलब लैग भी बहुत कम है, तो मतलब बी जो है वो बहुत ही लो पीछे, मतलब लो लैगिंग है देन एच, तो एच के पीछे जस्ट थोड़ा सा लैग कर रहा है, तो low lag between B and H. समझ में आ रही बात ही? तो थिन बी एच कर्व क्या बता रहा है कि भैया बी जो है वो एच को लगभग लगभग क्लोजली फॉलो कर रहा है, जितना ज्यादा डिले होगा, जितना ज्यादा लैग होगा, उतना मोटा बी एच कर्व होगा। अभी मैंने पीछे बताया था, सेम वही कॉन्सेप्ट यहाँ पर यूज हुआ है, ठीक है। ओके, ये देखो यार, ये बढ़िया क्वेश्चन था, सबको लगा था ये बाउंसर है बट ये यॉर्कर थी, बाउंसर कह रहा हूँ, लोगों को लगा फुल टॉस है बट वो यॉर्कर थी और आप बोल्ड हो गए, बहुत लोग इस पे आउट हो गए और मजा आया देख के। इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, एब्सोल्यूट परमेबिलिटी पूछी गई है भाई। एयर देखो, जब भी आपको याद होगा रिलेटिव परमेबिलिटी कितनी होती है, absolute permeability absolute divide by with respect to free space, यानी कि एयर या फ्री स्पेस की। तो जब हम बात करते हैं relative permittivity of air, permeability of air, तो वो होती है म्यू एयर, एब्सोल्यूट भी एयर और नीचे भी एयर, तो ये कट कटा के वन आती है। तो ये जो वन आंसर था ये था रिलेटिव परमिएबिलिटी। भाई तुमसे पूछी गई एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट मतलब फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, और ये जो होती है कौन सी होती है, वन पॉइंट टू फाइव सेवन। समझ में आ रही बात ये? तो एब्सोल्यूट परमिएबिलिटी पूछी गई थी भाई एयर की, बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर गलत करा, ठीक है।
First one is the correct option. Next question पूछा गया है कि भैया अगर हम लोग टेम्परेचर कंडक्टर का कम कर देंगे तो क्या होगा? तो देखो सिंपल सा क्वेश्चन है, टेम्परेचर की अगर बात करते हैं तो टेम्परेचर डायरेक्टली लिंक करता है रेजिस्टेंस से, ठीक है। तो R T equal to R naught one plus alpha delta T, इसका कॉन्सेप्ट मैंने बता रखा है, मेटल की सीरीज आप जाके देखोगे तो उसमें बताया हुआ है कि भैया जो होता है ना, जो हीटिंग, हीटिंग का कोफिशिएंट, ठीक है, टेम्परेचर कोफिशिएंट ऑफ रेजिस्टेंस, वो पॉजिटिव होता है। मतलब जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे तो टेम्परेचर जैसे जैसे बढ़ाएँगे आप वैसे वैसे रेजिस्टेंस बढ़ता जाता है किसी भी कंडक्टर के अंदर। वहीं पर सेमी कंडक्टर ले लो या इंसुलेटर ले लो, इन दोनों के अंदर टेम्परेचर कोफिशिएंट निगेटिव होता है। मतलब जैसे ही हम टेम्परेचर को बढ़ाएँगे वैसे वैसे इनका रेजिस्टेंस कम होता जाता है। बट यहाँ क्योंकि कंडक्टर की बात करिए तो जैसे ही टेम्परेचर बढ़ाओगे तो भैया रेजिस्टेंस बढ़ेगा, रेजिस्टेंस बढ़ेगा तो सिंपल सा मतलब है करंट की वैल्यू कम हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर क्या करा गया, रिड्यूस करा गया है। तो जब करंट, जब टेम्परेचर को रिड्यूस करोगे तो रेजिस्टेंस की वैल्यू भी कम हो जाएगी, रेजिस्टेंस वैल्यू कम होगी तो करंट इंक्रीज हो जाएगा। तो A one is the correct option, ठीक है। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, काफी हद तक लोगों ने सही आंसर दिया। ओके, अब देखो यहाँ पर ये मैंने अगेन देखा कि ये बड़ा सिंपल क्वेश्चन था, बट इसमें बहुत सारे लोग आउट हो गए, पता नहीं कैसे यार, फुल टॉस बॉल थी, छक्का मारना चाहिए था। In B H curve H is, अरे यार सिंपल सी चीज थी। देखो बी एच कर्व की अगर हम बात करें तो बी जो है और एक एच है। एच क्या होता है कि जो पैरामैग्ने, जो भी हमारा Magnetic Material है उसके अंदर जो डायपोल बनेंगे, उसके अंदर जो डायपोल फॉर्म हो रहे हैं वो पर यूनिट एरिया में कितने फॉर्म हो रहे हैं ये बताता है बी। और उस डायपोल को बनाने के लिए हमने बाहर से कितनी फील्ड लगाई है वो बताता है एच। तो एच क्योंकि बाहर से फील्ड लगाई है तो it is source dependent, समझ में आ रही, सोर्स के ऊपर डिपेंड करता है। और डायपोल्स में जो डायपोल जो मेटेरियल के अंदर फॉर्म हो रहे हैं बी, ये क्या है, मटेरियल डिपेंडेंट होता है, मटेरियल डिपेंडेंट, ठीक है। तो मतलब कह सकते हो एच क्या है, सोर्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है, और बी क्या है, मटेरियल के ऊपर डिपेंड कर रहा है। क्लियर हो गया? या एच कह सकते हो independent quantity and B depends on H. तो बी क्या है, बी बेसिकली इस बात पर डिपेंड करेगा मटेरियल कौन सा है। ऑब्वियस सी बात है भाई, अगर मान लेते हैं पैरा लोगे तो एच खूब सारा बढ़ाओगे, बी थोड़ा सा बढ़ेगा, फेरो ले लोगे तो खूब तेजी से बढ़ेगा। समझ में आ रही बात ये? तो बी is material dependent कौन सा है, बी है, और सोर्स डिपेंडेंट कौन सा है, मतलब तुमने एक्सटर्नल सोर्स क्या लिया उस पर कौन डिपेंड करेगा, एच। तो यहाँ पर क्या है, B one is the correct option. और बहुत सारे लोगों ने इसको गलत करा, मतलब पता नहीं क्या डाउट था, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात कर लेते हैं relative permeability of diamagnetic material. Simple question था, यहाँ पर रिलेटिव परमेबिलिटी की बात करोगे तो याद रखना रिलेटिव परमेबिलिटी जो होती है हमेशा पॉजिटिव होती है, और जो होती है जीरो से थोड़ी सी, जब बात करेंगे डायामैग्नेटिक की तो डायामैग्नेटिक में जीरो से बड़ी होगी बट वन से छोटी होगी, तो less than one, less than one है लेकिन जीरो से बड़ी होगी और पॉजिटिव होगी। ससेप्टिबिलिटी पूछ लिया जाता तो स्मॉल होती और निगेटिव होती। रिलेटिव परमेबिलिटी निगेटिव नहीं होती है, ठीक है, हमेशा पॉजिटिव रहती है, ये चीज ध्यान रखना। तो यहाँ पर क्या होगा, B one is the correct option. Next पूछा गया कि क्यूरी टेम्परेचर के बाद फेरो टर्न्ड पैरा है। अब देखो इसमें बहुत सारे लोग आउट हो गए, ये कर्व आपको याद होगा, क्यूरी वेस्ट लॉ में भी मैंने इसको बताया था आपको कि भाई पैरा जो होता है।
उसकी ससेप्टेबिलिटी जो होगी, ये होगा आपका पैरा, ओरिजिनल पैरा, जो मतलब पैदाइशी पैरा है, ठीक है, और ये हो गया टेम्परेचर। तो जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाते जाओगे ससेप्टेबिलिटी डाउन होती जाएगी। फेरो का अगर कर्व बनाएंगे तो फेरो कर्व कुछ पहले ये जाएगा, ठीक है, देन उसके बाद जैसे ही टीसी को पार करोगे एकदम से पैरल, पैरेलल आ जाएगा इसके पैरा के, ठीक है, समझ में आ रही है। वहीं पर अगर हम बात करेंगे, अ, एंटी फेरो की, एंटी फेरो, ठीक है, तो वहां पर क्या होता है, नील कर्व, नील टेम्परेचर होता है, तो वो शुरुआत में उनका इस तरीके से राइज अप करेगा ससेप्टेबिलिटी जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ाएंगे, and then particularly after T N Neel temperature को पार करने के बाद ये भी पैरा की तरह कन्वर्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे ध्यान से देखो तो जो ओरिजिनल पैरा थे, जो फेरो टर्न्ड पैरा है, वो हमेशा ओरिजिनल पैरा से अच्छे रहेंगे। मतलब भले ही वो कन्वर्ट हो गए, कन्वर्टेड पैरा है, बट कन्वर्टेड पैरा होने के बावजूद ये ओरिजिनल पैरा से बेटर क्वालिटी पेश करेंगे। समझ में आ रहा है? Susceptibility at a particular temperature, यानी कि एक टेम्परेचर अगर हम ये मान लेते हैं, इस टेम्परेचर पे हम मीजर कर रहे हैं, तो इस टेम्परेचर पे जो फेरो टर्न्ड पैरा है, फेरो टर्न्ड पैरा, इनकी जो ससेप्टेबिलिटी है वो हाई होगी compare to the original para, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो पहला वाला ऑप्शन सही है, susceptibility higher than the original para, ठीक है। काफी लोग गलत हुआ था, मैं इसको समझ लेना, मैंने इसको पढ़ाया हुआ है, जाके देख लेना वहां पे Magnetic Material की सीरीज में, मेटल की सीरीज में मिल जाएंगे लेक्चर्स। नेक्स्ट यहाँ पूछा गया कि भैया magnetic materials are the material which, देखो इसमें भाई साहब मतलब ये अगेन फुल टॉस बॉल थी, छक्के वाली बॉल थी, और इसमें सबके सब कैच आउट हुए। समझ में आ रही बात ये। तो जैसे आपने देखा होगा ना मैच में बॉलर हंसता है, वैसे इस समय मैं हंस रहा हूँ कि भाई फुल टॉस बॉल थी और इतना सिंपल क्वेश्चन इतने लोगों ने गलत करा। यहाँ पे पूछा गया Magnetic Material जो होता है, ठीक है, आर दी मटेरियल विच, अब देखो इसमें पहला ऑप्शन था हमेशा अट्रैक्ट होते हैं सबसे ज्यादा, मतलब 90% लोगों ने इसी ऑप्शन को टिक करा, ठीक है। भाई आप एक बात समझो, एक Magnetic Material रखा हुआ है, यहाँ मैं मैग्नेट लाऊंगा नॉर्थ साउथ, ये Magnetic Material तीन कैटेगरी में हो सकता है। फेरो अगर है तो ये अट्रैक्ट हो जाएगा, पैरा है तो ये अट्रैक्ट हो जाएगा, लेकिन अगर डाया हुआ तो तो रिपेल होगा ना, तो ये वाला ऑप्शन गलत हो गया। ऑलवेज लिखा है भाई मेरे, ऑलवेज की बात हो रही है, तो ऐसा Magnetic Material तो डाया भी है, dia is also a magnetic material, तो डाया को भूल गए क्या, पैरा ही थोड़ी है केवल। समझ में आ रही बात ये। So it is a diamagnetic material, जब हम बात करते हैं डाया भी तो हो सकता है, तो यहाँ पे यानी कि ऑलवेज वाला टर्म गलत है। यहाँ पर नेवर गेट अट्रैक्टेड, अब नेवर गेट अट्रैक्टेड में डाया, अगर डाया को ले लोगे तो डाया चलो अट्रैक्ट नहीं करेगा, but para and ferro attract करेंगे, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। Always move away from a magnet, ये भी स्टेटमेंट गलत है। सॉरी नेवर गेट अट्रैक्टेड, हाँ ठीक है, ये दोनों स्टेटमेंट मतलब दो, ये रिपेल करेगा। Never get attracted toward a magnet, ये होगा नॉन Magnetic Material के केस का, ठीक है, नॉन Magnetic Material जो होते हैं, ठीक है, वो ना तो अट्रैक्ट होते हैं ना रिपेल होते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर हम Magnetic Material बात करें, ऑलवेज मूव अवे, ये होगा डाया, ठीक है, डाया मैग्नेटिक, बट इसमें पैरा और फिर पैरा फिट नहीं होगा ना फेरो फिट होगा, तो करेक्ट ऑप्शन है D one is the correct option. समझ में आ गया क्या गलती हुई थी, तो D one is the correct option.
ठीक है, नेक्स्ट हमें पूछा गया था which of the following is use for making speakers. अब स्पीकर के अंदर हम यूज करते हैं परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल, ठीक है। आपने देखा हो गोल वाली मैग्नेट होती है ना जो अलमारियों में चिपका देते हो, इस तरीके की ब्लैक कलर की मैग्नेट देखने को मिलती है। तो स्पीकर के अंदर परमानेंट मैग्नेट का इस्तेमाल करते हैं। परमानेंट मैग्नेट को बनाने के लिए we need hard magnetic material, और हार्ड मैग्नेटिक कैटेगरी में आते हैं इनमें से फेराइट। समझ में आ रही है? तो ferrite is the correct option. Nickel iron, iron silicon, iron, ये सब के सब जो है ये आपके फेरो के ही एडवांस वर्जन है, मतलब अट्रैक्टेड, मतलब जो soft magnetic material, soft magnetic material के पार्ट है। We need permanent magnet, मतलब हार्ड Magnetic Material, उसके लिए फेराइट कोर का इस्तेमाल करा जाता है, ध्यान रखना। अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट यहाँ पूछा गया कि भैया अगर सिलिकॉन ऐड कर देंगे 0.5 से लेके 4% बाई वेट ऑफ आयरन, तो कौन सी क्वालिटी जो होगी वो इम्प्लांट कर देंगे हम लोग अपने कोर के अंदर। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है भैया अगर सिलिकॉन मिला रहे हो तो सिलिकॉन मिलाने से क्या होगा, इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी बढ़ जाएगी आयरन कोर की। समझ में आ रही है? तो सिलिकॉन जैसे ट्रांसफार्मर की कोर है, अगर इसके अंदर मैं सिलिकॉन ऐड कर दूंगा 0.5 to 4% by weight of iron, मतलब जितना भी हम आयरन ले रहे हैं उसका 4% या 0.5, ठीक है, by the weight of iron के रेस्पेक्ट में अगर हम सिलिकॉन ऐड कर देंगे तो क्या होगा, उससे ये जो तुम्हारी कोर है इसकी रेजिस्टिविटी बढ़ जाएगी, रेजिस्टिविटी यानी कि रो की वैल्यू बढ़ जाएगी। अब रेजिस्टिविटी बढ़ जाएगा, हमें क्या फायदा भाई, इसके अंदर हम करंट तो फ्लो कराते नहीं है, इसके अंदर तो मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो होता है भैया, सही है। तो आप लोग कहोगे सर कोर के अंदर तो मैग्नेटिक फ्लक्स फ्लो होता है, तो रेजिस्टिविटी बढ़ा के क्यों कर रहे हैं? तो आपको याद होगा कोर के अंदर जब भी हम ट्रांसफार्मर या कोई मशीन की कोर की बात करते हैं, वहां पर आपको याद होगा एडी करंट फॉर्म होते हैं कोर में। तो जो एडी करंट फॉर्म होते हैं इसकी वजह से एडी करंट लॉसेज आते हैं। तो इन लॉसेस को टैकल करने के लिए जो एडी करंट फॉर्म हो रहे हैं इस करंट को लिमिट करने के लिए we need to increase the resistivity of the iron core. तो रेजिस्टिविटी इसलिए बढ़ाई जाती है। तो जब भी हम सिलिकॉन ऐड करेंगे तो एडी करंट जो होंगे वो रेजिस्टिविटी बढ़ेगी कोर की, एडी करंट डाउन हो जाएंगे। तो अब यहाँ पे देखो क्या दे रखा है, एडी करंट लॉसेज इंक्रीजेस। अगर ये डिक्रीजेस दे रखा होता और ये ऑप्शन नहीं होता तो हम इस पे टिक करते। समझ में आ रही बात है? तो दो चीजें आपको याद रखनी है कि जब भी हम लोग सिलिकॉन ऐड करेंगे तो रेजिस्टिविटी बढ़ेगी और एडी करंट लॉसेस कम हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि कोर की रेजिस्टिविटी बढ़ेगी आयरन की, इसकी वजह से क्या होगा, रेजिस्टेंस कोर का बढ़ जाएगा, इसकी वजह से एडी करंट जो है वो कम हो जाएगा, तो लॉसेस जो होंगे एडी करंट भाई साहब वो भी कम हो जाएंगे। समझ में आ रही? तो ये काफ़ी लोगों ने इसको गलत करा था इसलिए मैंने ये बताया, ठीक है। I hope clear हो गई होगी। तो D one is the correct option. तो इतने ही थे सारे क्वेश्चन। I hope आपको समझ में आ गया होगा आपने क्या टिक करे और कहाँ गलती हुई है, माइंडसेट क्या चाहिए। और अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है, हो सकता है भाई मैंने अपना एक्सप्लेनेशन दिया है, आपके पास अगर कोई और एक्सप्लेनेशन है तो कमेंट सेक्शन बताना।
ठीक है। बाकी इसी तरीके के ये तो सब्जेक्ट वाइज था। वीकली mock test हम लोग रन कर रहे हैं, हर संडे को होता है। आप इसके लिए हमारा super prime group ज्वाइन कर सकते हैं। वीकली mock test के अलावा उसके अंदर आपको पीडीएफ नोट्स भी मिल जाएंगे, जो भी प्राइम लेक्चर्स के वीडियोस चल रहे हैं। आफ्टर this synchronous machine, बहुत सारे लोग पूछते हैं कि सर हमारा सब स्टेशन सीरीज के पीडीएफ नोट्स डाउनलोड नहीं हो रहा है या नहीं मिल रहा है, तो भैया वो ओल्ड ओल्ड सीरीज में आ गई है और उसके ओल्ड सीरीज जो होती है वो पूरी की पूरी आपके अलग से वन नाइन नाइन का पीडीएफ आपको मिल रहा है। उसके अंदर कंप्लीट जितने भी मैंने लेक्चर्स दिए हैं जिनके पीडीएफ पॉसिबल था, पीपीटी लेक्चर्स पॉसिबल थे, डेढ़ सौ के ऊपर लेक्चर हैं, एक सौ साठ करीब, तो वो आपको अवेलेबल है, वहाँ से आप परचेज कर सकते हो। जो लेटेस्ट लेक्चर चल रहे हैं सिंक्रोनस मशीन सीरीज के वो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो super prime group में वहाँ पे ही मिल जाएगा। साथ ही साथ weekly mock test complete syllabus का, मतलब पूरा electrical मिक्स, ठीक है। तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं और यहाँ पर मैंने दोनों कंपेयर कर रखा है, जो आपको सही लगे वो करें। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कोई मन में डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में भाई साहब बता दीजिएगा, और लेक्चर पसंद आया हो तो लाइक कर देना, और कभी और मौका मिलेगा तो किसी और का ले लेंगे। जैसे सिंक्रोनस मशीन सीरीज कंप्लीट हुई है, अगर माहौल बनता है और मौका मिलता है तो हम एक सब्जेक्ट वाइज उसका भी ले सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।